Hello and welcome you all मैं हूं Dhananjay. साल 2021 में इंडियन कंपनी टाटा और Spain Airbus के बीच में एक ऐतिहासिक डील साइन होती है, जिसके तहत भारत Airbus Spain से टोटल 56 C295 aircraft purchase करने वाले हैं, जिसमें स्टार्टिंग के 15 या 16 aircraft वो सीधे हम Spain से इंपोर्ट करवाएंगे और बाकी के जो रिमेनिंग 40 या 41 aircraft वगैरह हैं, इसको भारत में ही बनाया जाएगा। और उससे भी बड़ी बात, c295 aircraft को बनाने के लिए जो कंपोनेंट्स वगैरह यूज होंगे वो भी हम भारत के ही वेंडर से खरीदेंगे। इसके अलावा भी इस डील में और भी बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको पढ़ने या जानने के बाद हम कह सकते हैं कि ये जो डील साइन की गई थी साल 2021 में, वो सच में अपने आप में एक ऐतिहासिक डील थी। इसी डील के रिगार्डिंग बीते रोज यानी कि 28 अक्टूबर को Gujarat के Vadodara में फैसिलिटी सेंटर का इनॉग्रेशन किया जाता है, जिस इनॉग्रेशन में भारत के प्रधानमंत्री मोदी और Spain के प्रधानमंत्री Pedro Sanchez भी रहते हैं। इसी के साथ एक और सवाल हमारे दिमाग में आता है कि सारे जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स या प्लांट्स हैं वो सिर्फ एक ही स्टेट में क्यों जा रहे हैं। बीते कुछ सालों में जिस तरीके से इनकम इनइक्वालिटी बढ़ा है, ये हमें सोचने पे मजबूर करता है कि क्या भारत में सिर्फ चुनिंदा लोगों के पास पैसे रहने से ही भारत का डेवलपमेंट हो जाएगा, या तो सिर्फ कुछ स्टेट्स का ही डेवलपमेंट करने से भारत का विकास हो जाएगा। जैसे आपके दुश्मन होते हैं, आपकी तैयारी भी कुछ उसी हिसाब से होते हैं। भारत का जो डिफेंस है वो बहुत हद तक रशिया के ऊपर डिपेंडेंट है, लेकिन बीते ढाई सालों से रशिया यूक्रेन के साथ वॉर में उलझा हुआ है। तो यहाँ पे एक सिचुएशन को आप इमेजिन करें कि क्या भारत अभी रशिया से वेपन्स खरीद सकता है? तो बिल्कुल नहीं खरीद सकता है। क्यों? क्योंकि रशिया के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि वो सबसे पहले अपने आप को बचाए। और अगर हम स्पेसिफिकली बात करें रशिया यूक्रेन वॉर के बारे में, तो ढाई सालों तक रशिया इसीलिए टिका हुआ है इस वॉर में क्योंकि रशिया बहुत हद तक जो वेपन्स है वो वो उसको इन हाउस मैन्युफैक्चर करता है। और वहीं पे अगर हम बात करें यूक्रेन का, तो ये मोस्टली आपका डिपेंडेंट है वेस्टर्न कंट्रीज के ऊपर प्लस यूएस के ऊपर। बहुत सारे ऐसे वेपन्स जो यूक्रेन डिमांड किया था यूएस से, वो उसको नहीं भेजे गए। तो अगर यूएस यूक्रेन को वेपन नहीं भेजा तो क्या ये सिचुएशन भारत के साथ नहीं हो सकता है? तो देखिए, बिल्कुल हो सकता है। बीते कुछ सालों में चाइना और पाकिस्तान काफी क्लोज आए हैं। तो जब भी हम पाकिस्तान के बारे में बात करें तो बाय डिफॉल्ट हम ये भी अपने दिमाग में रखें कि अगर किसी भी तरीके से भारत का उलझन पाकिस्तान के साथ बढ़ता है तो चाइना उसको बहुत हद तक इनडायरेक्टली सपोर्ट करेगा। इसका मतलब भारत सिर्फ पाकिस्तान से नहीं लड़ेगा बल्कि वो चाइना से भी लड़ेगा। तो अगर आप इस चीज़ को ही अगर आप इमेजिन करेंगे तब भी आपको समझ में आ जाएगा कि वो जो सिचुएशन रहेगा वो कितना क्रिटिकल हो सकता है हमारे लिए। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए हम एक बात तो कह सकते हैं कि भारत के अंदर क्षमता कूट-कूट के भरा हुआ है, लेकिन कितनी बार क्या होता है कि पॉलिसीज को टाइम पे इंप्लीमेंट नहीं किया जाता है। जहां तक हम बात करें इस c295 deal के बारे में, तो इसका सिर्फ अभी इनॉग्रेशन हुआ है, यानी कि अब तक मैन्युफैक्चरिंग शुरू नहीं हुआ है। हमारे पास पास्ट में बहुत सारे ऐसे डील्स हैं जो ऑन पेपर्स अब तक पड़े हुए हैं। तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो ये है कि इस डील के बारे में अधिक हम बढ़ चढ़कर एक्साइटेड ना हो, जब तक कि इस यूनिट से सच में मैन्युफैक्चरिंग होके प्रोडक्ट्स या एयरक्राफ्ट ना निकलने शुरू करें, इसके बारे में हम बहुत ही थम के बातें करें। और साथ में लगभग 40 या 41 एयरक्राफ्ट्स वगैरह जो रहेंगे वो भारत में ही उसको बनाए जाएंगे, यानी कि इसका जो पूरा कंप्लीट प्रोसेस रहेगा वो भारत में ही होगा। तो यहाँ पे एक चीज जो हमें समझना है वो ये है कि सपोज that भारत इस एयरक्राफ्ट को सिर्फ फ्रांस से इंपोर्ट करता और किसी भी कारण से अगर इसके कोई भी कंपोनेंट्स वगैरह अगर खराब हो जाते हैं तो भारत उस कंपोनेंट को रिप्लेस करने के लिए Spain से कॉन्टैक्ट करता, तो उस पूरे प्रोसेस में क्या होता है कि काफी लंबा वक्त निकल जाता है। तो इसीलिए भी जरूरी होता है कि अगर आप इतना एक्सपेंसिव या इतना टेक्निकल चीज जब आप, जब आप खरीदें तो कोशिश किया जाए कि उसके मैक्सिमम जो यूनिट्स वगैरह हैं उसको अपने देश में ही बनाया जाए। इससे क्या होता है कि जो ओरिजिनल इक्विपमेंट्स मैन्युफैक्चरर्स होता है उसके ऊपर से डिपेंडेंसी ना के बराबर होता है, यानी कि बहुत हद तक उससे कम हो जाता है, जो कि एक रियल टाइम अगर वॉर का सिचुएशन होता है तो वहां पे इस चीज का इंपॉर्टेंस समझ में आता है। और जहां तक बात किया जाए टाटा के बारे में, तो पर्सनली मैं ये मान के चलता हूं कि भारत अगर एक बॉडी है तो टाटा उस बॉडी का धड़कन है। मुझे कहने की जरूरत नहीं है कि टाटा का इस देश के लिए कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और ये जो डील हम देख रहे हैं जिसको लेकर हम इतना प्राउड फील कर रहे हैं, इस डील के पीछे एक बहुत बड़ा जो रोल था वो हमारे ratan tata जी का था, जो कि अब अनफॉर्चुनेटली हमारे बीच में नहीं रहे। साल 2012 में एक मोमेंट आता है जहां पे ratan tata जी को लगता है कि उन्हें यानी कि टाटा ग्रुप्स या टाटा एविएशन को Airbus के साथ पार्टनरशिप करना चाहिए। कहने का मतलब है कि साल 1916 में Airbus का फॉर्मेशन होता है, तो अगर आपके ग्रुप में या आपका कंपटीशन अपने से हायर लेवल से है तो उस पूरे प्रोसेस में सीखने को काफी मिलता है। नॉर्मली क्या होता है कि हम बस फेलियर को देखते हैं और उसके और उसे हम क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन शायद हम ये भूल जाते हैं कि जब आप किसी प्रोसेस में निकलते हैं तो उस पूरे प्रोसेस में लर्निंग काफी होता है। भले आप उस प्रोसेस में 10 बार, 20 बार, 30 बार फेल कर जाएं, लेकिन जो उस फेलियर के बाद जो एक्सपीरियंस या जो जानकारी, नॉलेज आपके पास आता है वो शायद आपके पास कभी नहीं आ पाता जब तक कि आप उस प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनते। तो भले ये आज जो हम c295 के बारे में हम बातें कर रहे हैं, जहां पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, गवर्नमेंट ऑफ Spain है, लेकिन इसका जो बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है वो हमारे ratan tata जी को जाता है। अब शायद दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि आखिर ऐसा क्या है c295 में जिसको लेके हम इतना एक्साइटेड हैं। तो आप एक चीज को बहुत ही प्रैक्टिकल तौर पे समझिए कि कोई भी चीज या कोई भी हमारे लिए मशीन अच्छा कब होता है, या इनफैक्ट अगर आप स्प्लेंडर बाइक का एग्जाम्पल लें तो वो भारत में इतना क्यों बिका, उसके पीछे का वजह था कि एक तो वो बजट फ्रेंडली बाइक थी, उसके बाद उसका जो मेंटेनेंस था वो बहुत ही कम था, उसके बाद एवरेज भी काफ़ी अच्छा था और तमाम हम कह सकते हैं कि भारत के east west north south almost हर जगह के जो उसके मैकेनिक थे वो उस बाइक को रिपेयर करते थे। और यही सबसे बड़ा वजह था कि स्प्लेंडर इंडिया में इतना हिट क्यों था। तो ऐसा ही आपको समझ लें C295 aircraft के बारे में, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि ये तमाम और सिचुएशंस में ऑपरेट करने को तैयार है, जहां पे इसको टेक ऑफ करने के लिए बहुत ही शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है, या इनफैक्ट ये उस कंडीशन में भी लैंड कर जाता है एयरक्राफ्ट जो कंडीशन और भी एयरक्राफ्ट के लिए लैंडिंग के लिए इतना परफेक्ट नहीं होते हैं। और साथ में अगर बात किया जाए तो चाहे डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया हो या एक रियल टाइम वॉर के टाइम में जो सामानों को सप्लाई करना हो गया हो या किसी भी तरीके से पेट्रोलिंग करना हो गया हो, तो इन सभी कामों में c295 का इस्तेमाल आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। ये हमारे सामने टाइम डॉट कॉम का आर्टिकल है जो कि एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप भी इसको जाके एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप इस पिक्चर को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो ये पिक्चर बहुत कुछ कह जाता है, यानी कि एक ही पिक्चर में ये सारा कहानी कह जाता है कि आखिर में इनकम इनइक्वालिटी का मतलब क्या होता है। आज के डेट में भारत में इनकम इनइक्वालिटी इतना ज्यादा हो गया है कि ये जो इनइक्वालिटी है ये ब्रिटिशर्स के टाइम में भी इतने नहीं थे, और ये सच में अपने आप में काफी एक कंसर्निंग बात है। और ऐसी बात नहीं है कि ये आर्टिकल बहुत ही पुराना है, ये इसी साल के मार्च का आर्टिकल है जहां पे आप साफ देख सकते हैं कि भारत में रिच और पुअर के बीच में जो डिस्टेंस है या जो गैप है वो कॉन्टिन्यूअसली बढ़ता हुआ जा रहा। यहाँ पे शायद आप ये कह सकते हैं कि जिनके पास पैसे हैं प्रोग्रेस तो उन्हीं का होगा, लेकिन ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि जो टैक्सेशन सिस्टम है उसको सही किया जाए और ये भी देखा जाए कि किसी एक बिजनेस हाउस को या घराने को उनके पास सारा बिजनेस ना जाए। इससे क्या होता है कि एक या दो फैमिली के ऊपर ही पूरा देश डिपेंडेंट हो जाता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.